bhilai की स्मृति नगर पुलिस चौकी क्षेत्र स्थित ग्रीन वैली कॉलोनी में नकली दूध बनाने का खुलासा कॉलोनी वासियों ने किया है। नकली दूध बनाने वाला संपत दास वहां फ्लैट लेकर रह रहा था और उसके साथ ही फ्लैट के अंदर ही बेकिंग सोडा, यूरिया और डिटर्जेंट की मदद से नकली दूध तैयार किया करते थे। स्थानीय लोगों को फ्लैट लेकर रहने वाले संपत दास पर शक हुआ कि बिना गाय भैंस रखे इतना दूध लाता कहां से है। इसके बाद लोगों ने उस पर नजर रखना शुरू किया और नकली दूध बनाते संपत दास को रंगे हाथों पकड़ा और संपत दास की जमकर पिटाई कर स्मृति नगर चौकी पुलिस के हवाले किया।